Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacotherapeutics का चैप्टर नंबर टू डी का लेक्चर नंबर टू, जिसका हम लोग पढ़ने वाले हैं parkinson's disease. तो parkinson disease हम सब लोगों ने देखा हुआ है, कुछ नहीं है ये जो तुम लोगों ने देखा होगा कि जब एक बुढ़ापा आ जाता है, ठीक है, काफी एज हो जाती है, करीब करीब अस्सी नब्बे साल की, लगभग नब्बे साल के आसपास, तो लोग तुम्हें देखो जब बहुत बुढ़े होते हैं ऐसे, तो उनका हाथ पैर सर ऐसे ऐसे ना हिलता रहता है। ये जो हिलने वाली चीज है, शेकिंग हो रही है, यही पार्किंसन है, ठीक है ना। होता क्यों है, हमारे ब्रेन के कुछ न्यूरॉन्स होते हैं वो डिजनरेट हो चुके होते हैं, खराब हो चुके होते हैं। तो आओ समझ लें जरा इसको हम लोग, ठीक है। ज्यादातर बूढ़ों में होती है, लेकिन आजकल है ना सब में हो रही है, रेयर केस में। तो Parkinson disease is a neurodegenerative, याद रखेंगे न्यूरो डिजनरेटिव डिसऑर्डर, यानी कि जो हमारे न्यूरॉन्स हैं वो डीजनरेट हो जा रहे हैं, खराब हो जा रहे हैं। लिख लिया हिंदी में, न्यूरो डिजनरेटिव डिसऑर्डर, न्यूरॉन्स हमारे खराब हो जाते हैं, सिंपल भाषा में समझे। Which leads to progressive deterioration, मतलब खराब हो जाना, जिसकी वजह से धीरे धीरे प्रोग्रेसिव बढ़ते हुए क्रम में खराब होने लगती हैं। मोटर फंक्शन, मोटर फंक्शन ये मेरे कंट्रोल में है, ये हाथ मेरे कंट्रोल में है। अब ये हाथ ऐसे है, हिल रहा है, तो ये कायदे मेरे कंट्रोल में होना चाहिए। जो चीजें मेरी कंट्रोल में होती है, हम लोग पढ़ चुके हैं ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी में, वो क्या है, मोटर फंक्शन होती है ना, वॉलंटरी मसल्स जो होती हैं। तो जो मोटर फंक्शन वाली चीजें हैं वो क्या होती हैं, हमारे कंट्रोल से बाहर होने लगती हैं, ठीक है। तो कौन सी चीज डिस्टर्ब हो रही है, मोटर फंक्शन। कारण क्या है, loss of dopamine producing brain cells. ये तीन चीज डेफिनेशन में लिख दो, खेल खत्म, डेफिनेशन खत्म। तो parkinson disease एक न्यूरो डिजेनरेटिव डिसऑर्डर है जिस जो कि धीरे धीरे प्रोग्रेसिवली खराब कर देता है हमारे मोटर फंक्शन को। उसका रीजन होता है हमारा डोपामाइन प्रोड्यूसिंग सेल जो होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं। Parkinson disease is classified by type based on its cause and age of onset. हम इसको पीडी को, parkinson disease को क्लासिफाई कर लेते हैं कि उसका कारण क्या है और किस एज से वो स्टार्ट हुई है, उसके हिसाब से हम उसको क्या कर लेते हैं, क्लासिफाई कर लेते हैं। एक होता है इडियोपैथिक पीडी, यानी कि Parkinson disease occurs in person around sixty, साठ वालों के लिए हम लोग टर्म इस्तेमाल करते हैं इडियोपैथिक पीडी, ठीक है ना। Early onset PD occurs in young patient often before the age of fifty, पचास से पहले अगर आ जाता है तो दिक्कत ज्यादा होती है, अदरवाइज बूढ़ों में जब एक साठ के बाद हो रही है तो उसे इडियोपैथिक पीडी कहा जाता है, ठीक है। There are also secondary Parkinson, यहां पर एक सेकेंडरी पार्किंसन भी होता है, एंड एटिपिकल पार्किंसन, पार्किंसोनिज्म, दो टाइप के बता रहा है, सेकेंडरी और एटिपिकल, ठीक है ना। अच्छा, इनके क्लासिफिकेशन जो है वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, डेफिनेशन ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन नॉलेज के लिए थोड़ा सा हम एक्स्ट्रा लेके चलते हैं हमेशा।
These conditions have similar PD symptoms but are caused by something else. Symptom तो सेम है, इसीलिए इन्हें पार्किंसन कहा गया है, बट इनके कारण कुछ और होते हैं, किन्हीं और वजह से होता है, ये कारण नहीं होता है। न्यूरो न्यूरो डिजेनरेटिव ऑर्डर नहीं होता डिसऑर्डर। लाइक अ ड्रग, कोई ड्रग हो सकता है, स्ट्रोक हो सकता है, ब्रेन में स्ट्रोक आया हो, ठीक है, और प्राइमरी न्यूरो डिजेनरेटिव डिजीज या कोई न्यूरो डिजेनरेटिव कोई बीमारी ऐसी हो गई हो जिसकी वजह से न्यूरो डिजेनरेशन हो गया हो। तो टाइप्स ऑफ पार्किंसन को मैंने समझाने की कोशिश की है। जो बूढ़े लोग होते हैं सबसे ज्यादा कॉमन उन्हीं में पाया जाता है, जिसको इडियोपैथिक कहते हैं, अर्ली ऑनसेट होता है, फैमिलियल होता है, caused by inherited genetic mutation, और सेकेंडरी वाला जो हमने ऊपर अभी पढ़ा, occur as a result of underlying process of factor such as drug, head trauma, toxin, है ना। सेकेंडरी में क्या है, हमारे न्यूरॉन्स नॉर्मल थे लेकिन कुछ ऐसा घट गया हमारे साथ जिसकी वजह से वो सब चीजें हो गई। और एक आता है एटिपिकल न्यूरोडिजेनरेटिव डिजीज, एटिपिकल में डिजीज आ गया, सेकेंडरी में कोई चीज घटना घटी हमारे साथ, ठीक है। अब जैसे यहाँ देखा रखा है, ऐसे बूढ़े वाले लोग देखे, देखो जहां जहां शेक देखा रखा, हाथ ऐसे ऐसे कपते हैं, ये ऐसे ऐसे, मतलब बॉडी में जगह जगह शेकिंग होने लगती है जो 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 हमारी कंट्रोल में होती है। वो यही है पार्किंसन, बॉडी का मोटर फंक्शन, हमारे हाथ पैरों का जो कपते हैं, मुंह ऐसे हिलता है, यही पार्किंसन है। क्लियर है? आगे आते हैं। Aetiology, Parkinson disease is an idiopathic disease, मतलब एज के साथ होती है, है ना। But some cause may be, but उसके अलावा भी कुछ फैक्टर आ सकते हैं, जैसे जेनेटिक हो सकता है, टॉक्सिन, कोई टॉक्सिक चीज खा ली हो हमने, जैसे कि एमपीटीपी, मिथाइल फिनाइल टेट्राहाइड्रोपायरिडीन, इसको खाने की वजह से हेड ट्रॉमा, सर में कोई चोट लगी हो, सेरेब्रल एनॉक्सिया, है ना, सेरेब्रल वाले ब्रेन का जो सेरेब्रल वाला हिस्सा है वहां पे ऑक्सीजन ना पहुंच रही हो पर्याप्त, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस, स्ट्रेस हो गया हो ऑक्सीडेटिव, ड्रग इंड्यूस्ड पार्किंसंस, कुछ ड्रग्स जैसे कि एंटीसाइकोटिक लाइक हेलोपेरिडोल, ये भी पार्किंसन को इंड्यूस करते हैं, डोपामाइन एंटागोनिस्ट एज मीटोक्लोप्रोमाइड, तो डोपामाइन एंटागोनिस्ट होते हैं कि डोपामाइन एंटागोनिस्ट मतलब डोपामाइन की कमी कर देंगे, तो ये वाले ड्रग्स भी कहीं ना कहीं पार्किंसन को क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो एटियोलॉजी थी हमारे पास। नेक्स्ट आते हैं पैथोजेनेसिस। तो पैथोजेनेसिस में ध्यान रखेंगे हम लोग, मेन चीज क्या है, डोपामाइन हमारा बॉडी में कम करना है हमको या कम हो जाता है। तो क्या क्या चीजें हैं यहां पर, जैसे मैंने बताया तरीका बड़ा सिंपल है समझने का, ठीक है। ये सब सारी चीजें मैंने अलग अलग लिख दी हैं, तुम इन सबको एक ब्रैकेट में एक साथ ऐसे करके लिख सकते हो और फिर सीधा ऐसे करके आ सकते हो, ठीक है। Genetic, oxidative stress, immune system, abnormal protein processing, toxic iron का एक्यूमुलेशन होना और अननोन एनवायरमेंटल फैक्टर, इनमें से किसी भी एक वजह से क्या होगा, loss of dopaminergic neurons in substantia nigra pars compacta of basal ganglia. ये पार्ट बता दिया, या तुम लोग अगर पूरा याद नहीं रखना चाहते हो कोई बात नहीं, सीधे सीधे लिख सकते हो लॉस ऑफ डोपामिनर्जिक न्यूरॉन्स। कौन, कौन से न्यूरॉन्स खत्म हुए, कौन से न्यूरॉन जो डोपामाइन प्रोड्यूस करते थे, किस हिस्से के वो मत लिखो, चलो चल जाएगा एक बार को। इससे क्या होगा, डोपामाइन प्रोडक्शन डिक्रीज कर गया। अब जैसे डोपामाइन प्रोडक्शन डिक्रीज करता है, compensatory response delay onset of symptom, हमारी बॉडी एक कंपनसेटरी मैकेनिज्म, डोपामाइन डिक्रीज किया कोई बात नहीं, हम दूसरा तरीका चालू करते हैं, दूसरा तरीका चालू कर देती है डोपामाइन बढ़ाने के लिए, जिसकी वजह से स्टार्टिंग में हमको सिम्टम्स का एहसास नहीं होता है। फिर जो कंपनसेटरी मैकेनिज्म चालू हो गया था वो भी धीरे धीरे क्या हो गया, फेल हो गया, कंपनसेटरी मैकेनिज्म फेल हो गया, और अल्टीमेटली क्या हो गया, decrease activation of direct basal ganglia pathway. जो बेसल गैंग्लिया का पाथवे था ये क्या कर गया, डिक्रीज कर गया, यानी कि डिक्रीज मूवमेंट इनिशिएशन, हम जो चलते फिरते हैं उनमें हमारा क्या होगा, धीरा धीमापन आ जाता है, ठीक है। और inhibition of indirect ganglia activity मतलब इंक्रीज मूवमेंट इनिबिशन, ठीक है ना, जो मूवमेंट का <coughs> जो लोग जैसे ना मूवमेंट करते थे <coughs> उसको रोकने वाली चीजें बढ़ जाती हैं, मूवमेंट शुरू करने वाली चीजें बढ़ गई, और जब शुरू हो गई एक बार, जैसे मान लो हाथ को मैं चलाना चाहता हूं, ऐसे चलना चाहता हूं, ठीक है, तो बहुत धीमे धीमे चलूंगा मैं, क्योंकि इनिशिएशन क्या हो गया, डिक्रीज कर गया है, ये यहां पर इसकी जो एक्टिवेशन है डायरेक्ट बेसल गैंग्लिया पाथवे का वो डिक्रीज कर गया है, ठीक है, activation of direct basal ganglia pathway जो कि हमको तेज तेज चलने में हेल्प कर रहा था, वो चीज डिक्रीज कर गई है। Inhibition of indirect ganglia activity जो कि मोशन जो अगर चल गया उसको तेज रखता था वो भी डिक्रीज कर गया है। तो मेन ये दो एक्टिविटी याद रख लोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है ना। और अल्टीमेटली क्या हो जाती है हमको, parkinson disease होगी। तो पैथोजेनेसिस किस तरीके से क्या क्या चीजें घट रही हैं और अल्टीमेटली क्या हो गया, क्लियर है बातें। आगे आते हैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, ठीक है। तो मोटर इंपेयरमेंट, ब्रेडिकाइनेसिया, हमारा मोशन स्लो हो जाता है बहुत ज्यादा, ठीक है, ब्रेडिकाइनेसिया, हाइपर सलाइवेशन, थूक बहुत ज्यादा निकलेगा, पोस्चरल इंबैलेंस, हम लोग सही से पोस्चर बना नहीं पाते हैं, ठीक है, आदमी देखो झुक के चलेगा या अलग तरीके से चलेगा, तो पोस्चरल इंबैलेंस, अपना पोस्चर सीधा रखने में दिक्कत आती है उसे। ट्रेम्बर, हाथ पैर में शेकिंग आती है, मस्कुलर रिजिडिटी, अकड़न आ सकती है, वॉकिंग डिफिकल्टी, चलने में दिक्कत आती है, फ्रीजिंग ऑफ मूवमेंट्स, है ना, हमारे जो मूवमेंट्स होते हैं फ्रीज हो जाते हैं, मतलब चल ही नहीं पाते एक तरह से। नॉन मोटर में क्या आएगा, कॉग्निटिव इंपेयरमेंट, सोचने समझने की क्षमता हमारी कम हो जाती है, स्लीपिंग डिसऑर्डर, सही से सो नहीं पाएंगे, मूड डिस्टर्ब रहेगा हमारा, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इश्यूज, पेट से रिलेटेड समस्याएं शुरू हो जाएंगी, स्वीट एंड ऑल्फैक्टरी डिसऑर्डर, मीठा और जो सूंघने की क्षमता वाली चीजें उनमें दिक्कतें आना स्टार्ट हो जाएंगी, एंजाइटी डिप्रेशन स्टार्ट हो जाएगा, पेन होगा, ठीक है। ये नॉन मोटर इंपेयरमेंट है, ये मोटर इंपेयरमेंट है, तो यहां पर मोटर इंपेयरमेंट को ज्यादा हमें फोकस करना है। के लिए आ गया क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन। नेक्स्ट आते हैं नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट। तो अगेन यहां पर वही है फिजिकल थेरेपी। फिजिकल थेरेपी में हम क्या करेंगे, उसको थोड़ा सा एक्सरसाइज वगैरह कराते हैं ताकि काम को जल्दी जल्दी करें। पेशेंट को एजुकेट करेंगे या जो केयर गिवर है, केयर गिवर मतलब जो पेशेंट की केयर करता है उसको एजुकेट करेंगे, फिजिकल थेरेपी कराएंगे, एक्सरसाइज कराएंगे। ऑक्यूपेशनल थेरेपी, ऑक्यूपेशनल थेरेपी क्या होती है, जिस ऑक्यूपेशन में है वहां पे कुछ ऐसी एक्टिविटी रहेगी उसके पास कि वो अपने काम को थोड़ा फास्ट फास्ट करेगा। स्पीच और लैंग्वेज थेरेपी, बोलने में दिक्कत आती है उसके लिए स्पीच थेरेपी आती है। डाइट उसकी सही कराई जाएगी। साइकोलॉजिकल इंटरवेंशन है ना, जो इमोशंस वगैरह रहते हैं उसके, वहां पे उसको क्या करेंगे हम लोग, साइकोलॉजिकली डील करेंगे, जिससे कि वो खुश रहे, रिलैक्स रहे, जिससे कि उसके फंक्शंस अच्छे हों, डोपामाइन ज्यादा से ज्यादा रिलीज हो। देन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट में क्या आ जाएगा, लीवोडोपा, कार्बिडोपा का इस्तेमाल होगा। एंटीकोलिनर्जिक्स, ट्राईहेक्सोफिनाइडिल और बेंजट्रोपिन और amantadine, catechol O methyl transferase inhibitor COMT और मोनोअमीन ऑक्सीडेज टाइप बी, ठीक है, MAOB। तो ये कुछ ड्रग्स हैं हमारे पास जो हम लोग इस्तेमाल करेंगे। अल्टीमेटली क्या है, ये सारे ड्रग्स कहीं ना कहीं हमको क्या कोशिश करेंगे, हमारी बॉडी का डोपामाइन लेवल इंक्रीज कर जाए, ठीक है ना। तो जहां कहीं पे भी तुमको याद आ रहा हो कि अच्छा आपने यहां पढ़ा था डोपामाइन लेवल, ये ड्रग्स इंक्रीज करते हैं, तो जाके चेक करो, ये ड्रग्स तुमको कहीं ना कहीं वहां पे मिल जाएंगे। क्लियर है? तो मेन यहां पे क्या टारगेट रखोगे, डोपामाइन। पार्किंसन में क्या रखना है हमको दिमाग में, डोपामाइन, ठीक है ना। और न्यूरोडिजेनरेटिव तो है ही है। क्लियर है? ये चैप्टर भी हमारे पास, चैप्टर मतलब लेक्चर खत्म हो जाता है, ठीक है। तो करना क्या है हम सबको पता है, रिवीजन करना है, पैथोजेनेसिस की प्रैक्टिस अच्छे से करनी है, ठीक है। लेक्चर्स और उसके नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होता है, ये मेरा नंबर है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम है तो कॉल कर लो। बाद बाकी एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करनी है तो ये ऐप है, और कुछ ना करो, रिवीजन पक्का करो, ठीक है। रिवीजन करना है तो पढ़ाई बहुत अच्छी हो जाएगी और अच्छे नंबरों से पास हो गए। Okay, all the best.